Welcome back clean news. चलिए देखते हैं मध्य प्रदेश की 25 फटाफट बड़ी खबरों को। इससे पहले आप MP के किस जिले से न्यूज को देख रहे हैं हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। साथ ही डेली अपडेट रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूलें। आज का लाइक एम तीन हजार है, उम्मीद करते हैं कि आप इसे पूरा करेंगे। शिक्षक दिवस पर उनतीस शिक्षक होंगे सम्मानित। मध्य प्रदेश में शिक्षा के क्षेत्र में उत्कृष्ट काम करने वाले शिक्षकों को पुरस्कृत करने की घोषणा की गई। प्रदेश के उनतीस शिक्षकों को राज्य स्तरीय शिक्षक सम्मान दिया जाएगा। शिक्षक दिवस से पहले ये घोषणा लोक शिक्षण संचालनालय ने की। राज्य स्तरीय शिक्षक सम्मान के लिए चुने गए शिक्षकों को शिक्षा के क्षेत्र में इनोवेटिव और उत्कृष्ट कार्य करने के लिए प्रशस्ति पत्र और सम्मान निधि के रूप में पच्चीस हजार रुपए की धनराशि प्रदान की जाएगी। परीक्षा न दे पाने वाले स्टूडेंट्स के लिए सितंबर के दूसरे हफ्ते में होगी विशेष परीक्षा। मध्य प्रदेश में सभी विश्वविद्यालयों को अब जल्द से जल्द विशेष परीक्षा आयोजित करानी होगी। परीक्षा से वंचित रह गए छात्र छात्राओं के लिए सितंबर के दूसरे हफ्ते में विशेष परीक्षा आयोजित करनी होगी। उच्च शिक्षा विभाग ने विशेष परीक्षा जल्द से जल्द कराने को लेकर विश्वविद्यालय के रजिस्ट्रार और प्रिंसिपल को निर्देश जारी कर दिए हैं। परीक्षा से वंचित रह गए छात्र छात्राओं के लिए विशेष परीक्षा का मौका दिया जा रहा है। ग्वालियर-भिंड-इटावा हाईवे पर ट्रैफिक का दबाव बढ़ा, इसलिए फोर लेन बनाने की जरूरत। एनएच सात सौ उन्नीस ग्वालियर-भिंड-इटावा पर बढ़ते जा रहे यातायात के दबाव के मद्देनजर इसे दो से चार लेन करने के लिए केंद्रीय नागर विमानन मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया ने केंद्रीय सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्री नितिन गडकरी को पत्र लिखा है। भाजपा नेता और प्रदेश कार्य समिति सदस्य रमेश दुबे के द्वारा दिल्ली में सिंधिया से भेंट कर हाईवे को चार लेन किए जाने की पहल कराने के लिए आग्रह किया गया। MP में स्कूल्स की अनिश्चितकालीन हड़ताल शुरू। भोपाल के प्राइवेट स्कूल संचालकों ने लोक शिक्षण संचालनालय घेरा। अब हर दिन एक एक जिले के संचालक आएंगे। MP बोर्ड के प्राइवेट स्कूल एसोसिएशन ने स्कूल शिक्षा विभाग के खिलाफ मोर्चा खोल दिया। विभिन्न मांगों को लेकर भोपाल के निजी स्कूल्स ने लोक शिक्षण संचालनालय का घेराव किया। करीब एक घंटे तक प्रदर्शन किया। एसोसिएशन के अध्यक्ष अजीत सिंह ने बताया कि अधिकारी के बदलते ही प्रशासन बदल गया है। अतिथि शिक्षकों की भर्ती में 50% की कटौती। अतिथि शिक्षकों को तंग करने का सिलसिला इस साल भी जारी है। इस बार 50% उपस्थिति के नाम पर अतिथि शिक्षकों की भर्ती में 50% की कटौती कर दी गई। आश्चर्यजनक बात यह है कि विज्ञान, हिंदी और संस्कृत जैसे विषयों के लिए शिक्षकों की भर्ती नहीं की जा रही। अधिकारियों का कहना है कि गणित वाला टीचर विज्ञान पढ़ाएगा और हिंदी संस्कृत तो कोई भी पढ़ा सकता है। कोई इनसे पूछे सुधाखंड हिंदी का शब्द है या संस्कृत का, पता चल जाएगा हिंदी और संस्कृत कितनी मुश्किल है।
MP में अंबेडकर के नाम पर बनेगा वन्य जीव अभ्यारण्य, सीएम शिवराज की अध्यक्षता में फैसला। मध्य प्रदेश सरकार ने सागर ज़िले में नया वन्य जीव अभ्यारण्य बनाने की घोषणा की, जिसका नाम भीमराव अंबेडकर के नाम पर होगा। मुख्यमंत्री Shivraj Singh Chauhan की अध्यक्षता में राज्य वन्य प्राणी बोर्ड की विगत दिनों हुई बैठक में इस आशय के प्रस्ताव को सैद्धांतिक स्वीकृति दी गई। सरकार ने कहा कि बुंदेलखंड अंचल के प्रकृति और वन्य जीव प्रेमियों के लिए ये अनूठा उपहार होगा। अभ्यारण्य के लिए बयालीस अधिकारी कर्मचारियों की तैनाती होगी। इसमें एक उप वन मंडल अधिकारी के अलावा वन क्षेत्रपाल, वनपाल और वन रक्षक के इकतालीस पद प्रस्तावित किए गए हैं। मध्य प्रदेश में सिमी और तालिबानी सोच को कुचल दिया जाएगा। प्रदेश के गृह मंत्री नरोत्तम मिश्रा शुक्रवार की दोपहर सर्किट हाउस पहुँचे। उन्होंने यहाँ कार्यकर्ताओं से मुलाकात की। मीडिया से चर्चा में उन्होंने कहा कि खंडवा लोकसभा उपचुनाव जिताने में हमारे जिलाध्यक्ष और पार्टी के कार्यकर्ता ही काफ़ी हैं। देश विरोधी गतिविधियों के बारे में मिश्रा ने कहा कि ऐसी गतिविधियों को बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। तालिबानी और सिमी जैसी सोच को प्रदेश में कुचल दिया जाएगा। बाँध मांगे पानी और जनता मांगे बिजली। मध्य प्रदेश में इन दिनों बिजली उत्पादन का संकट। आमजन के हक में खड़ा होने के दावे के साथ विपक्षी कांग्रेस ने विरोध का झंडा उठा लिया। शहर से लेकर गाँव तक बिजली कटौती के खिलाफ आवाज़ मुखर होने लगी। भाजपा के कई विधायकों ने भी जनता के समर्थन में बयान जारी कर बिजली विभाग की मुश्किलें बढ़ा दी। आखिरकार मुख्यमंत्री को हस्तक्षेप करना पड़ा। उनके सख्त निर्देश के बाद अधिकारियों ने अब बिजली की व्यवस्था दुरुस्त करने की कवायद तेज कर दी। बाँध में पानी की कमी और कोयले के संकट के साथ ऊर्जा मंत्री प्रद्युम्न सिंह तोमर के अटपटे बयानों ने भी बिजली संकट को लेकर विरोध प्रदर्शनों को बढ़ावा दिया। त्योहारों में चल रहे समारोह की अनुमति नहीं, पंडालों का आकार भी तय। त्योहारों को देखते हुए सरकार ने प्रतिमा ताजिए के लिए पंडाल का आकार तय कर दिया है। झांकियों में श्रद्धालुओं की भीड़ एकत्र न हो और शारीरिक दूरी का पालन सुनिश्चित करने की ज़िम्मेदारी आयोजकों की होगी। कोरोना संक्रमण को दृष्टिगत रखते हुए चल रहे समारोह निकालने की अनुमति नहीं होगी। मूर्ति व ताजिए के विसर्जन में दस से अधिक व्यक्तियों को जाने की अनुमति नहीं होगी। बाढ़ से नुकसान, मध्य प्रदेश सरकार ने मांगा दो दशमलव तैतालीस करोड़ रुपए का राहत पैकेज। श्योपुर, मुरैना, भिंड, दतिया, ग्वालियर, शिवपुरी, गुना, विदिशा और अशोकनगर में बाढ़ से क्षतिग्रस्त फ़सल, अधोसंरचना और पशु हानि के लिए शिवराज सरकार ने केंद्र सरकार से 2043 करोड़ 19 लाख रुपए का राहत पैकेज मांगा। राजस्व विभाग की ओर से 140 पेज के ज्ञापन में नुकसान का विस्तृत ब्यौरा भेजा गया है। MP कॉलेज एग्ज़ाम सितंबर के सेकेंड वीक में आदेश जारी। मध्य प्रदेश के सभी विश्वविद्यालयों में सितंबर महीने के दूसरे सप्ताह में विशेष परीक्षा का आयोजन किया जाना है। इसके लिए उच्च शिक्षा विभाग की ओर से आदेश जारी हो गए। ये परीक्षा उन स्टूडेंट्स के लिए कंडक्ट की जा रही है जो ओपन बुक पैटर्न एग्ज़ाम में पार्टिसिपेट नहीं कर पाए थे। उच्च शिक्षा विभाग ने इस संबंध में सभी संबंधित रजिस्ट्रार और प्रिंसिपल्स को निर्देश जारी कर दिए हैं।
महिला कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष के साथ इंदौर महिला कांग्रेस देंगी बढ़ती महँगाई के खिलाफ धरना। महीने की पहली तारीख को फिर से बढ़े रसोई गैस के दामों के खिलाफ महिला कांग्रेस शुक्रवार को विरोध प्रदर्शन कर रही है। प्रदेश महिला कांग्रेस अध्यक्ष अर्चना जायसवाल भी विरोध प्रदर्शन में शामिल हुई। प्रदेश महिला कांग्रेस अध्यक्ष की मौजूदगी में इंदौर में होने वाला ये पहला विरोध प्रदर्शन हुआ। शहर महिला कांग्रेस अध्यक्ष शशि यादव के अनुसार कोरोना संक्रमण के चलते बीते दो वर्षों से केंद्र और प्रदेश सरकार सिर्फ़ अपने पूंजीपति मित्रों की ही सोच रही है। अब छिटपुट बौछारें पड़ेंगी छह सितंबर से झमाझम के आसार। अरब सागर से लगातार आ रही नमी और मानसून ट्रफ के सतना से होकर गुजरने के कारण मध्य प्रदेश में कहीं कहीं गरज चमक के साथ बौछारें पड़ने का सिलसिला जारी है। मौसम विज्ञानियों के मुताबिक इस तरह की स्थिति अभी बने रहने की संभावना है। उधर छह सितंबर को बंगाल की खाड़ी में एक कम दबाव का क्षेत्र बनने जा रहा है। इसके प्रभाव से प्रदेश के अधिकांश जिलों में झमाझम बारिश का दौर शुरू होने के आसार हैं। तीसरी लहर के बीच डेंगू का खतरा, इंदौर नीमच में अलर्ट पर स्वास्थ्य विभाग। देश भर में कोरोना की तीसरी लहर की आशंका लोगों के दिलों में डर बनाए है। वहीं मध्य प्रदेश में पिछले कुछ दिनों से बारिश ने कहर बरपाया, जिसके बाद अब राज्य के कई जिलों से डेंगू के मरीज़ मिलने की जानकारी भी सामने आने लगी है। इंदौर में डेंगू की स्थिति कंट्रोल करने के लिए स्वास्थ्य विभाग ने टीम बनाकर घर घर जाना शुरू कर दिया। वहीं नीमच और रतलाम ज़िले में भी मरीजों की बढ़ती संख्या को देखते हुए स्वास्थ्य विभाग चौकन्ना हो गया है। मात्र पचास हज़ार लगाकर दस साल तक करे कमाई, जानिए इस बिज़नेस को कैसे शुरू करें। आजकल सहजन की खेती पर लोगों का फोकस तेज़ी से बढ़ रहा है। इस खेती को शुरू कर आप छह लाख सालाना यानी पचास हज़ार रुपए मंथली तक कमा सकते हैं। इसके लिए आपको ज़्यादा बड़े ज़मीन की टुकड़ा नहीं चाहिए। इसकी खेती के लिए दस महीने बाद एक एकड़ में किसान एक लाख रुपए कमा सकता है। सहजन एक मेडिसिनल प्लांट है। कम लागत में तैयार होने वाली इस फ़सल की खासियत ये है कि इसकी एक बार बुवाई के बाद चार साल तक बुवाई नहीं करनी पड़ती है। पीएनबी अपने खाता धारकों पर मेहरबान, मिल रहा इतने लाख रुपए का फ़ायदा। देश के बड़े बड़े बैंक अपने ग्राहकों को बढ़ाने के लिए नए नए ऑफर्स देते रहते हैं, जिन्हें लोगों का रिस्पांस भी अच्छा मिलता है। अगर आप पंजाब नेशनल बैंक के खाता धारक हैं तो ये खबर आपके बड़े काम की है। पीएनबी अब अपने ग्राहकों के लिए कई खास ऑफ़र लेकर आया है। ग्राहक आसानी से 10 लाख रुपए तक का फ़ायदा ले सकते हैं। महँगाई भत्ते का एरियर मांगेंगे केंद्रीय कर्मचारी, एक बैनर तले रखेंगे सरकार से डिमांड। सेंट्रल गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ के लिए अच्छी खबर है, उनके महँगाई भत्ते के एरियर की डिमांड अब ज़ोर पकड़ रही है। कई दौर की बातचीत और काफ़ी इंतज़ार के बाद केंद्रीय कर्मचारियों के एक बड़े संगठन ने डीए एरियर की डिमांड पूरी करवाने का दबाव बनाने के लिए धरना प्रदर्शन करने का ऐलान किया। ये धरना 7 सितंबर 2021 को पूरे देश में होगा। Confederation of central government employees and workers ने कर्मचारियों से अपील की है कि वे इस धरने में भाग लें और डीए एरियर की डिमांड पूरी करने के लिए दबाव बनाएँ।
भारत को मिलेगा पहला न्यूक्लियर मिसाइल ट्रैकिंग जहाज़ आईएनएस ध्रुव 10 सितंबर को होगी लॉन्चिंग। भारत जल्दी ही अपनी नौसेना की शक्ति बढ़ाने के लिए एक नए जहाज़ को शामिल कर रहा है। दुश्मन देश की न्यूक्लियर और बैलिस्टिक मिसाइल्स को ट्रैक करने वाला भारत का पहला जहाज़ आईएनएस ध्रुव इसी माह की 10 तारीख को लॉन्च किया जाएगा। माना जा रहा है कि देश के राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार अजीत डोभाल 10 सितंबर को विशाखापट्टनम में बैलिस्टिक और सैटेलाइट मिसाइल्स को ट्रैक करने वाले जहाज़ आईएनएस ध्रुव का उद्घाटन करेंगे। राहुल गांधी का केंद्र पर हमला, बोले रोज़गार के लिए हानिकारक है मोदी सरकार। कांग्रेस सांसद राहुल गांधी लगातार केंद्र सरकार पर हमलावर हैं। आए दिन वे किसी न किसी मुद्दे पर केंद्र की मोदी सरकार को घेरते हैं। एक बार फिर इसी कड़ी में कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष राहुल गांधी ने केंद्र पर निशाना साधा। राहुल गांधी ने ट्वीट के ज़रिए कहा कि मोदी सरकार रोज़गार के लिए हानिकारक है। उन्होंने कहा कि सरकार लोगों की नौकरियाँ छीनने में लगी है। बुधवार को दुबई रवाना होने वाली उड़ान के लिए सीट्स शुक्रवार को ही फुल। इंदौर से दुबई के बीच में बीते बुधवार से शुरू हुई सीधी अंतर्राष्ट्रीय उड़ान को यात्रियों का अच्छा प्रतिसाद मिला। पर्यटक वीज़ा को अनुमति मिलने के बाद इस बुधवार को जाने वाली उड़ान की सारी सीट्स शुक्रवार को ही बुक हो गईं। एयर इंडिया ने बीते माह के अंतिम सप्ताह में इस उड़ान की घोषणा करते हुए एक सितंबर से इसका संचालन शुरू किया था। चार वर्ष में निर्यात 50 से 125 करोड़ तक पहुँचा। यूरोपियन देशों ने चीन के माल से बनाई दूरी। चीन के साथ यूरोपियन देशों के रिश्तों में खटास और भारत की विदेश नीति में सुधार के कारण कोविड के बाद निर्यात को पंख लगे। आईआईए के अनुसार चार वर्ष में उत्पादों का निर्यात 50 करोड़ से बढ़कर करीब 125 करोड़ रुपए तक पहुँच गया। इसमें मुख्य रूप से खेल का सामान, कारपेट, आभूषण, धातु के उत्पाद का निर्यात शामिल है। पाँच ट्रिलियन डॉलर की अर्थव्यवस्था बनने के लिए देश की छवि पेश करेगा भारत। केंद्र ने कहा कि एक्सपो 2020 दुबई में इंडिया पवेलियन कोविड के बाद की दुनिया में देश को पाँच ट्रिलियन डॉलर की अर्थव्यवस्था बनने की ओर अग्रसर करेगा। छह महीने का एक्सपो 2020 दुबई 1 अक्टूबर 2021 से शुरू होगा और मार्च 2022 तक चलेगा। वाणिज्य सचिव बीवीआर सुब्रमण्यम के अनुसार एक्सपो 2020 दुबई में इंडिया पवेलियन पाँच ट्रिलियन डॉलर की अर्थव्यवस्था बनने के लिए भारत के बढ़ने के मार्च को प्रदर्शित करेगा। गौवंश के पालन संरक्षण के लिए अब सरकार लेगी चंदा, मिलेगी आयकर में छूट। मध्य प्रदेश में गायों की सुरक्षा और संवर्धन पर सियासत जारी है। इस बीच राज्य सरकार ने गौवंश पालन के लिए प्रदेश की जनता से सहयोग की अपील की। मध्य प्रदेश सरकार ने गायों के पालन पोषण और उनकी सुरक्षा के लिए जनता से चंदा मांगा। इसके लिए बाकायदा मध्य प्रदेश गौपालन और पशु संवर्धन बोर्ड की ओर से विज्ञापन जारी कर आम लोगों से सहयोग की अपील की गई। उपचुनाव से पहले कांग्रेस रीच हंड्रेड से बीजेपी को देगी टक्कर। मध्य प्रदेश में उपचुनाव से पहले सोशल मीडिया पर सक्रियता बढ़ाने के लिए बीजेपी और कांग्रेस ने नए प्लान पर काम करना शुरू कर दिया। एक तरफ़ जहाँ बीजेपी सोशल मीडिया पर रणनीति को उधार देने के लिए नई नियुक्तियाँ कर रही है तो वहीं दूसरी तरफ़ कांग्रेस नए प्लान पर काम कर रही है। कांग्रेस ने उपचुनाव से पहले प्लान रीच हंड्रेड लॉन्च किया। प्लान रीच हंड्रेड के तहत कांग्रेस हर ज़िले में सोशल मीडिया पर एक्टिव हंड्रेड लोगों को जोड़ रही है। पहले जोड़े गए सौ लोग फिर विधानसभा स्तर पर सौ और लोगों को जोड़ेंगे। इस तरह से एक चेन बनेगी।
शराब बिक्री पर बिल न देने वाले कर्मचारियों पर कार्रवाई के लिए अधिकारी नियुक्त। शराब बिक्री पर बिल अनिवार्य रूप से देने के लिए आदेश का सख्ती से पालन करवाने के लिए आबकारी विभाग ने हर जोन में अधिकारी नियुक्त किए, जो न सिर्फ बिल वितरण से जुड़ी शिकायतों का निराकरण करेंगे, बल्कि बिल देने में आनाकानी करने वाले कर्मचारियों के खिलाफ कार्रवाई भी करेंगे। एक सितंबर से शासन के द्वारा शराब बिक्री पर बिल अनिवार्य रूप से देने के आदेश जारी किए गए थे। जिले की अधिकांश शराब दुकानों में इस आदेश का उल्लंघन किया जा रहा था। हम रोज ऐसे ही न्यूज लाते रहेंगे। आपने अभी तक Clean News MP को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट सब्सक्राइब कर लें। साथ ही बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूलें ताकि कोई लेटेस्ट अपडेट मिस ना हो।